हेलो दोस्तों, हमारे Cg poultryfarming में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों, आप थंबनेल में देख के जान ही गए होंगे कि आज मैं किस टॉपिक में बात करने वाला हूं। जी हाँ, मत करो Poultry farming वरना होगा सौ परसेंट लॉस। क्यों भाई, क्या हुआ? नहीं भाई, कुछ भी नहीं हुआ। बारह से पंद्रह पॉइंट ऐसे हैं Poultry farming करते समय उसको कर रहे हो तो आपको लॉस होगा ही होगा। तो भाई कौन सा पॉइंट से हो, चलो जानते हैं। दोस्तों, Poultry farming करते समय ऐसे बहुत सारी पॉइंट है जिसको आप कर रहे हो तो उसके वजह से ही आपको आपके poultry business में सौ परसेंट लॉस होना तय है। तो कौन सा है वह पॉइंट, चलो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है पोल्ट्री से रिलेटेड आपका कोई भी लक्ष्य निर्धारित नहीं है। बिना लक्ष्य के poultry business करने वाले के हालत ठीक उसी तरह होती है जैसे कोई पैसेंजर बिना नेम प्लेट वाली बस में सफर कर रहा हो। ना बस किसी मंजिल में पहुंच पाएगी, ना पैसेंजर पहुंच पाएगी। क्या आप करना चाहोगे ऐसे बस में सफर? बताइए बताइए। अपना खुद का एक लक्ष्य बनाइए, एक सपना देखिए जिसे आप पूरा करना चाहते हैं। सपने को आप अपने रात के सपने में मत देखो, बल्कि आपका सपना ऐसा हो जो आपको सोने ना दे। अपने लक्ष्य को ऊंचा रखो जब तक ना सको, जब तक आप उसे हासिल ना कर लेते। बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर फार्मिंग करते समय लक्ष्य ही निर्धारित नहीं करते, उनको पता ही नहीं होता है कि मैं फार्मिंग क्यों कर रहा हूँ या फिर मुझे अचीवमेंट कौन सा चाहिए। क्या आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का बड़ा पोल्ट्री फार्मर बनना है? क्या आपको पोल्ट्री एटाव्यूर बनना है? या आपका सिर्फ ही सिर्फ आपका एम है पैसा कमाना? एक लक्ष्य निर्धारित कीजिए, तभी आपको जाकर आपके माइंड आपके सही डायरेक्शन में जाएगी। ये हुआ पहला पॉइंट। चलिए अब दूसरे पॉइंट के तरफ चलते हैं। तो दूसरा पॉइंट है लोन के पैसे में poultry business स्टार्ट करना। जिस तरह असफलता में ही सफलता लिखा रहता है, उसी तरह लोन भी हमें खुद मुझे लोना चीख चीख कर कहता है। हम खुद ही उस बात को समझ नहीं पाते। लोन को कभी नहीं लेना है। अगर आप पहली बार Poultry farming शुरू कर रहे हैं तो लोन तभी लेना जब Poultry farming करके आप खुद ही अच्छा एक्सपीरियंस और पैसा कमा लिया हो और आपको अपने बिजनेस को एस पास करने के लोन चाहिए तो बिल्कुल लीजिएगा लोन। लोन के पैसे लेने के बाद महीने के इंस्टॉलमेंट चालू हो जाता है। लेकिन अभी तो हमने बिजनेस स्टार्ट किया है, प्रॉफिट का पी भी हमने अभी तक नहीं देखा, तो ऐसे समय लोन पर ब्याज हम पर दिन पर दिन बढ़ते जाता है। और ये जरूरी नहीं है कि लोन के पैसे से poultry business शुरू करने के बाद आपको स्टार्टिंग से ही प्रॉफिट शुरू हो जाएगा। कम से कम पाँच छः महीने तो आपको poultry business समझने में ही चले जाएंगे और बाकी की इन्वेस्टमेंट पोल्ट्री की ब्याज में लगी हुई है। तो आप ही बताओ, जो आपने लोन इन्वेस्टमेंट भरी पाँच छः महीने तक बिजनेस में प्रॉफिट ना होने के बावजूद वह आपने कहाँ से भरी? जाहिर सी बात, जो लोन का पैसा लिया उसी पैसों में से लोन की इंस्टॉलमेंट आपने पेड करी, क्या हुआ प्रॉफिट?
है।
और दोस्तों वैसे भी हमें लोन इसलिए देती है ताकि वह लोन के इंटरेस्ट से पैसा कमा सके, खुद का फायदा देख रही है। हमें फायदा होए इसलिए हमको फायदा, हमको लोन बिल्कुल नहीं दे रही है। ये बात वाकई समझने लायक है। और दोस्तों ये बिजनेस है, यहाँ पर 10% लोग कामयाब होते हैं और 90% लोग खुद के गलतियों से असफल होते हैं। बाय डिफॉल्ट किसी भी कारण से अगर आप बिजनेस में असफल रहते हो तो आपके बाकी के बचे वाले पाँच से दस साल सिर्फ और सिर्फ लोन ही क्लियर करने में चले जाएंगे। इसलिए स्टार्टिंग में हमें poultry business के लोन नहीं लेना चाहिए। स्टार्टिंग में छोटे से स्टार्ट करो, लेकिन खुद के पैसे से स्टार्ट करो और धीरे धीरे बिजनेस को स्पॉन्स समझ में आया?
करो।
अब थर्ड पॉइंट बात कर लेते हैं। आप पैसा कमाने के लिए सिर्फ और सिर्फ poultry business में प्रिपेयर्ड है, आपके पास पैसा कमाने का और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तो आप ही बताइए, अगर आपको लगातार दो बैच में लॉस हुआ तो वो चार से छः महीने आपने अपने इन्वेस्टमेंट से पैसे लेकर अपने परिवार के खर्चे उठाते, ऐसे तो आपके इन्वेस्टमेंट दिन ब दिन कम हो जाएगी और एक एक दिन ऐसा हो जाएगा कि खुद के खाने के लिए पैसे ना बचेंगे और ना ही मुर्गी के दाने के लिए पैसे बचेंगे। डिपेंड बिल्कुल उसी तरह जैसे कि आपके पास तीस अंडे हो और वो आप एक ही क्रेट में लेकर जा रहे हो और जाते जाते आपका पैर फिसल गया तो क्या होगा? तो पूरे तीस अंडे भगवान के पास। तो उसी केस में अगर आपने वही तीस अंडों में से पंद्रह अंडा किसी दूसरे ट्रे में रखे होते तो पैर फिसलने के बावजूद भी सिर्फ आपके पंद्रह अंडा वेस्ट हुए रहते, पंद्रह अंडे तो बच जाते। एक ही बिजनेस में पूरा इन्वेस्टमेंट आप लगा रहे हो और पैर फिसलने से अगर आपको लॉस हुआ तो आगे मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि क्या होगा। ना हम अंडे बेचने के लायक रहेंगे ना ही खाने के लायक। तो इसीलिए कभी एक बिजनेस पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए। प्रॉफिट के लिए डिपेंडेंसी छोड़ के इनकम के लिए दो से तीन नए काम ढूंढिए। अपने इन्वेस्टमेंट दो से तीन जगह इनकम सोच के इस्तेमाल करिए। किसी सोर्स से लॉस होने के कारण इनकम नहीं भी आई तो क्या होगा, फिर भी दूसरे सोर्स से आपका इनकम जरूर आएगी। तो चौथा पॉइंट है, कम प्रायोरिटी वाली चीजों पर ज्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं हमारे भाई साहब। मैंने ये वाली बात बहुत जगह पर बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर वाले गलती करते हैं। आपने अधिकतर इन्वेस्ट वो पोल्ट्री से के निर्माण में लगा देते हैं और साथ ही साथ जमीन में लगा देते हैं, और जब पोल्ट्री शेड बन के तैयार हो जाता है तो उनके पास पोल्ट्री के बेच डालने के लिए पैसे नहीं बचे, और चलो कुछ पैसे बच भी गए तो शेड होता है पाँच दस स्क्वायर फीट का, और हमारे भाई साहब बेच डाल रहे हैं एक हज़ार मुर्गी की। क्या करें, पूरा पैसा मुर्गी शेड में घुसा दिया। हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है मुर्गी ब्याज पे पैसे लगाना, ना कि पहले पूरे पैसे पोल्ट्री शेड, टेस्ट टेक फलाना ढेकाना चीज़ों पर लगाना। हालत तो यहाँ तक खराब हो जाती है कि फार्मर पहले ही बेच के लिए रास्ता ढूंढना चालू कर देता है। भाई कोई फीड डीलर है जो एक दो महीने के लिए मुर्गी दाना देगा? अभी आप ही सोचो कितनी बेकार हालत हो गई है। मुर्गी की बेच तो डाल देते हैं, लेकिन अब उसको खिलाने के लिए अब फीड नहीं है। शेड में चिक्स आने के पहले ही बेच के लगने वाला पूरा दाना हमारे पास रेडी होना चाहिए और हमारी पहली प्रायोरिटी है। तो पांचवा पॉइंट है बड़ी बैच से Poultry farming से शुरुआत करना। भाई ना हमारे पास poultry business का एक्सपीरियंस है और ना ही पोल्ट्री की कोई नॉलेज है। तो भाई स्टार्टिंग में भाई बड़ी बैच डाल करके खुद आपने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे हो। पहले पोल्ट्री सीखो, समझो, एक्सपीरियंस लो और फिर बड़ी बैच डालो ना। नहीं हमारे भाई साहब स्टार्टिंग में ही दो महीना के अंदर लाखों कमाना है बिना एक्सपीरियंस के, बिना नॉलेज के। जब तुम्हें बैच में लॉस होगा ना और मोर्टेलिटी होना शुरू होगा ना, तो रोज कितने बर्ड कितने मुर्गी मरेंगे गिनते गिनते थक जाओगे ना, तब समझ में आएगा कि अनिल अंबानी एक ही रात में करोड़पति नहीं बन गए थे। थोड़ा तो टाइम लगेगा ना मेरा भाई। 500 से हजार का छोटा बैच स्टार्ट करो, पोल्ट्री को समझो, सीखो, प्रैक्टिकल एक दो बार करके देखो, जब पूरा समझ में आ जाएगी भाई अब तो मैं कुछ भी हो जाए प्रॉफिट निकाल सकता हूँ, तब आप बड़ी बैच डाल सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल में प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।